नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एस्टेरियस सागर तारे के जनन तंत्र की। वैसे तो सागर तारा एक लिंगी जंतु होता है, किंतु इसमें दिल लैंगिक द्रुपता वैसे नहीं पाई जाती, परंतु कुछ कुछ सागर तारे द्विलिंग होते हैं, जैसे कि एस्टेराइना गिब्बोसा। पुंपूर्वी यानी प्रोट्रेंडिक, इट मीन्स जब कुछ सागर तारे द्विलिंग होते हैं तो उसमें कुछ जो मेल या फीमेल जो सॉक्स और सेक्स ऑर्गन्स है, या तो मेल सेक्स ऑर्गन्स पहले परिपक्व होगा या फीमेल सेक्स ऑर्गन परिपक्व होगा पहले, इसलिए इसको पुंपूर्वी कहते हैं। अर्थात प्रत्येक जंतु शिशु अवस्था तक नर रहता है और परंतु वयस्क होने पर मादा होता है। मैथुनांगों, सहायक ग्रंथियों एवं शुक्राणु एवं अंडाणुओं के संग्रहण करने हेतु रिजर्वायर या ग्राहिकाओं का इसके जननांगों में अभाव होता है, यानी कि ये जननांगों को से सीधे नर एवं मादा युग्मकों को पानी के अंदर छोड़ते हैं। जनन ग्रंथियां, ये जनन ग्रंथियां पांच जोड़ी जनन ग्रंथियां होती है जो कि प्रत्येक भुजा के आधार से जठर ग्रंथि या जठर निर्गमी अंध नाले हैं एवं पार जो नाल पादों की तुम्बकाओं के बीच में स्वतंत्रतापूर्वक एक एक जोड़ी स्थित रहती है। इसका टेस्टिस जिसको वृषण कहते हैं और अंडाशय ओवरी आकृति में समान होते हैं और शरीर में समान स्थान पर पाए जाते हैं। वृषण धूसरा और अंडाशय गुलाबी रंग के या नारे रंग के होने के कारण के रंग में विविधता होती है। जनन ग्रंथियों का विकास समय अनुसार होता है और उनके विकास की कोटि के अनुसार ही उनके आकार में भिन्नता पाई जाती है। परिपक्व अवस्था में परिअंतरंग अवकाश यानी जो इंटरस्टिशियल जो अवकाश होता है उसमें पर्याप्त भाग में फैलकर अभी भुजाओं के अंदर सिरे पर पहुंचकर जाती है और प्रत्येक जनन ग्रंथि में जननिक रुधिर डोरी का प्रसारित स्तंभ भाग होता है। यह लंबाई में एक बड़ा शाखित पुंज होता है जिसमें कलावत एवं गोलीय पुटक फॉलिकल्स होते हैं, जिससे यह छोटे-छोटे अंगूरों के एक गुच्छे के समान दिखाई देने लगता है। यह परिरुधिर तंत्र की जननिक कोटर द्वारा आवृत रहती है और इसके प्रारंभिक सिरे से एक छोटी पक्ष्मादिक जनन वाहिनी निकलती है जो कि अपमुख सतह पर स्थित एक अति छोटे जनन रंध्र द्वारा बाहर खुलती है। ऐसा कहा जाता है कि जनन ग्रंथि जो कोशिकाएं हैं, जनन कोशिकाएं जनन ग्रंथियों से उत्पन्न नहीं होती, बल्कि अक्षीय ग्रंथि या जननिक देहांकुर के अपमुख सिरे में उत्पन्न होती है, जहां से जनन ग्रंथियों में प्रवास करती है। जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा है जनन ग्रंथि इस चित्र में दिखाई दे रही है, जैसे ये गोनेड है, जो ये बीच का है एम्बुलैक्रल ओसिकल दिखाई दे रहा है और ये गोनेड है। अब बीच का ये भाग है पाइलोरिक सीकी है, ये बीच का जो भाग है इसमें ये फैल जाती है, ये भाग में दोनों तरफ फैल गई।
अब जो जनन ग्रंथियाँ है उससे निषेचन और परिवर्धन कैसे होता है, तो जैसे आप इसमें देख रहे हो चित्र में, एडल्ट मेल ये काफ़ी संख्या में, अरबों की संख्या में ये अंडे मेल और फीमेल और शुक्राणु की संख्या कई गुना, कई अरब संख्या में ये मेल अरबों की संख्या में और फीमेल भी साढ़े बारह लाख से ज़्यादा अरबों की संख्या में अंडे देते हैं और दोनों बाहर पानी में निषेचित होते हैं। और उसके पश्चात यह जो मेल और फीमेल का जो युग्मक है, फीमेल का जो अंडा है, एग है, उसमें स्पर्म आके टच होता है तो स्पर्म का आगे का भाग उसके अंदर प्रवेश कर जाता है और जो इसकी पूंछ है, टेल पोर्शन, वो पीछे रह जाता है। ये फर्टिलाइजेशन देख रहे हो आप, जाइगोट बना, जाइगोट के बाद में इसमें क्लीवेज हुआ। इसका जो अंडा है वो माइक्रोलेसिथल है या एलेसिथल भी कह सकते हैं, बहुत ही कम पीतक होता है और इसमें पूर्णभंजी क्लीवेज होता है और इससे ये ब्लास्टो, ब्लास्टुला बन गई और ब्लास्टुला से ब्लास्टोसिल बन गई। इसके पश्चात ये जाता है गैस्ट्रुलेशन में। गैस्ट्रुलेशन के अंतर्गत जो ब्लास्टोसील बनी है अंदर और ये ब्लास्टुला जो सेल्स है वो गैस्ट्रुला यानी ये सेल्स एक तरफ से अंदर की तरफ मुड़ना चालू हो जाती है। मैक्रो ब्लास्टोमियर्स है ये और ये माइक्रो ब्लास्टोमियर्स है। इस प्रकार ये अंदर की तरफ चलना चालू शुरू हो जाती है, जो कि इसमें अंदर की तरफ एक नली का निर्माण करती है, इसको आर्केंट्रॉन कहते हैं। और धीरे धीरे ये गैस्ट्रुला स्टेज है ये ख़त्म हो जाती है और गैस्ट्रुला स्टेज में ये आर्केंट्रॉन और आगे की तरफ ये सीलोमक पाउचेज और ये आगे का माउथ के अंदर और पीछे का एनस के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। इसका लार्वा जो बनता है वो पिन्नेरिया लार्वा होता है। Pennaria, early pinnaria, bipinnaria जो लार्वा होता है, बाई पिन्नेरिया लार्वा, बाई पिन्नेरिया लार्वा जैसे कि आप यहाँ देखते हो ये गैस्ट्रुला से बना है, जिसमें यहाँ पर एनस, यहाँ माउथ और ये बीच में गट, यानी आर्केंट्रॉन गट में कन्वर्ट होगी, सिलेटेड बैंड्स इसमें दिखाई दे रहे हैं। लेटर बाई पिन्नेरिया आपको अलग तरीके के दिखाई देता है, इसमें प्री ओरल सिलेटेड इस बैंड दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पोस्ट ओरल सिलेटेड बैंड है और माउथ है। इसके पश्चात ये एक ऐसी संरचना दिखाई दे जिसमें लेटर डेवलपमेंट है। इसमें इसमें इस नीचे किसी आधार से चिपकने के लिए जगह है, adhesive duct on branchiolarian arms और ब्रैंकियोलेरिया रूडिमेंट ऑफ स्टारफिश है। उसके बाद में स्टारफिश किसी आधार भाग से चिपक जाती है और इसका आधार भाग से ऊपर का हिस्सा अलग हो जाता है और ये यहाँ चिपकी हुई रह जाती है। तो rudiment of starfish breaking off, और यहाँ पर ये आगे का हिस्सा है ये मेटामॉर्फोसिस के द्वारा ये यंग स्टारफिश में और उसके बाद में ये एडल्ट स्टारफिश में बदल जाता है। तो ये इसकी लाइफ साइकिल और डेवलपमेंट है। तो इसमें हम देखा है कि निषेचन, निषेचन बसंत ऋतु में जनन क्रिया होती है और परिपक्व अंडाणु एवं शुक्राणु समुद्र के जल में त्याग दिया जाता है। जल में बाह्य निषेचन क्रिया होती है और सागर तारे अत्यंत प्रतिरोधभवी, इट मीन्स प्रोलिफिक होते हैं। मादा प्रति घंटा लगभग साढ़े बारह लाख अंडे देती हुई जनन काल में लगभग दो अरब अंडे देती है और नर जंतु इससे कई गुना संख्या में यानी कई अरब शुक्राणु का उत्पन्न करता है। एक अंडे के संपर्क में आने से पहला सबसे पहला शुक्राणु शीघ्रता से उसके अंदर प्रवेश कर जाता है, परंतु उसका कसाब बाहर रह जाता है और इसके पश्चात अंडे के बाहरी तरफ एक फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन बन जाती है और फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन बनने के पश्चात अन्य शुक्राणु उसमें प्रवेश नहीं कर पाते। इसके पश्चात अंडे तथा शुक्राणु के केंद्र के संलग्न होने से ये युग्मक नज, ये युग्मक युग्मनज में बदल जाते हैं जाइगोट में, और इसके चारों ओर कोमल निषेचन कला का निर्माण हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसकी एम्ब्रियोजेनेसिस, भ्रूणोद्भव। परिवर्धन अप्रत्यक्ष है, इट मीन्स जो एडल्ट है उससे एडल्ट बनने में जो शिशु अवस्था है वो एडल्ट से बिल्कुल संरचना में रूप में भिन्न होती है, इसलिए अप्रत्यक्ष परिवर्धन है। निषेचित अंडा माइक्रोलेसिथल या बहुत ही कम जिसमें पीतक होता है और इसमें पीतक की मात्रा अति कम होती है। विदलन क्रिया पूर्णभंजी होलोब्लास्टिक, इट मीन्स यहाँ पर जो विदलन है वो पूर्ण रूप से फर्स्ट विदलन जो चलता है वो पूर्ण रूप से इसके जो अंदर का मटेरियल है उसको दो भागों में विभाजित करता है। उसके बाद समान अरीय एवं अनियमित डिसाइड नहीं है, और अर्थात इसमें कोरक खंडों का ब्लास्टोमेर्स का कोई निश्चित विकास नहीं होता और यदि ये प्रारंभिक अवस्था में एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं तो प्रत्येक से एक लार्वा विकसित हो जाता है। विदलन के दूसरे दिन ही ब्लास्टुला या सीलोब्लास्टुला बन जाता है और यह प्रारंभिक रूप से गोलाकार खोखला एक स्तरीय पक्ष्माभित भ्रूण होता है जो स्वतंत्रतापूर्वक इधर उधर तैरता रहता है। इसके अंदर की बड़ी गुहिका जिसे कोरक गुहा ब्लास्टोसील कहते हैं, में कोरक गुह्य द्रव ब्लास्टोसीलोक फ्लूइड रहता है और इसके पश्चात ब्लास्टुला में एम्बोलिक अंदर अंतर्वलन यानी एम्बोलिक यानी कि यहाँ पर जो ये ब्लास्टोमियर्स दिखाई दे रही है, ब्लास्टोमियर्स अंदर की तरफ इसमें गति करने लग जाती है, इसको एम्बोलिक इन्वीजन कहते हैं, इन्वेजिनेशन अंतर्वलन। और यह दो स्तर के प्याले के समान का आकार का गैस्ट्रुला बन जाता है। इसमें दोनों तह क्रमशः बाहर की अधिक बाह्य अधिक बहिश्चर्म एक्टोडर्म और अंदर की अंतश्चर्म एंडोडर्म कहलाती है। गैस्ट्रुला के अंदर अंतर्वलन द्वारा बनी नई गुहिका जो एंडोडर्म द्वारा आश्रित रहती है को अध्यांत आर्किंट्रॉन या आदि आंत्र कहते हैं। यह एक चौड़े छिद्र कोरक द्वारा बाहर खुलती है। गैस्ट्रुला के अंतर्गत आध्यांत के अग्रिम सिरे की एंडोडर्म से कोरक गुहा में कोशिकाओं का मुकुलन होता है और इन्हीं कोशिकाओं से मध्य स्तर मीजनकाइमा या मध्य चर्म का विकास होता है।
विकासशील आद्यांत यानी कि जो आर्किंट्रॉन है से पार्स पॉकेटों की रचना भी बनती है और ये पार्स पॉकेट शीघ्र ही विस्फोट होता कर दाहिने और बाएँ गुह्य कोष्ठों सिलोमिक पाउचेज में बदल जाते हैं। बाद में इन्हीं कोष्ठों से प्रगुहा यानी सीलोम, मध्य चर्मीय स्तर एवं जल संवहन तंत्र का विकास होता है और इस अवस्था में भ्रूण स्वतंत्र प्लावी लार्वा बन जाता है। अब लार्वा अवस्था, प्रारंभिक लार्वा अवस्था इसकी डिप्लूरा लार्वा, प्रारंभिक बाइपेनेरिया और दूसरी क्या जाती है बाइपेनेरिया लार्वा। तो इसमें बाइपेनेरिया लार्वा प्रमुख है। सागर तारे के परिवर्तन में डिप्लूरा या बाइपेनेरिया एवं ब्रैंकियोलेरिया तीन लार्वा अवस्था होती है। डिप्लूरुला लार्वा एवं या प्रारंभिक बाइपेनेरिया सभी इकाइनोडर्म जंतुओं में पहली लार्वा अवस्था प्रारंभिक बाइपेनेरिया कहलाती है और यह लार्वा एक परिकल्पित डाइप्लूरा लार्वा से अधिक मिलता जुलता है। ऐसा विश्वास किया जाता है कि सभी आधुनिक इकाइनोडर्म जंतुओं में व्युत्पत्ति एक डिप्लूरा के समान ही पूर्वजों से हुई है। प्रारंभिक बाइपेनेरिया एक अंडे के आकार एवं द्विपार सममित जीव होता है। इसका अग्र मध्य अधर एक्टोडर्मी अंतर्वलन जिसे मुखपश्च या मुखपद या स्टोमोडियम कहते हैं और आधांत के साथ मिलकर लार्वा का मुख बनाता है, जैसा कि आपने पिछले चित्र में ये देखा है। यहाँ पर एक गैस्ट्रुला था और एक गैस्ट्रुला से यहाँ पर ये आर्केंट्रॉन बन गई और ये आर्केंट्रॉन है, इसमें ये दोनों तरफ ये सीलोमिक पाउच है वो निकले हैं और सीलोमिक पाउच से ये दिखाई दे रहे हैं। तो ये अर्ली बाइपेनेरिया, इसमें आपको देखते हो ये इस तरह की संरचना दिखती है। इसमें आगे का जो भाग है वो माउथ में और पीछे का एनस में कन्वर्ट हो गया और ये इस प्रकार से निर्माण होता है। तो जो है ऐसा विश्वास किया जाता है कि सभी आधुनिक इकाइनोडर्म जंतुओं की उत्पत्ति एक डाइप्लूरा लार्वा के समान पूर्वज से हुई है और प्रारंभिक बाइपेनेरिया एक अंडे के आकार एवं द्विपार सममित जीव होता है। इसका अग्र मध्य अधर एक्टोडर्मी अंतर्वलन जिसे मुखपद कहते हैं आद्यांत के साथ मिलकर लार्वा का मुख बनाता है। कोरक रंध्र लार्वा की गुदा में बदल जाता है और आद्यांत्र पाचन नाल में विभाजित हो जाती है, जिसमें ग्रसिका आमाशय एवं आंत्र होते हैं। तीन भाग है, ग्रसिका, आमाशय एवं आंत्र। गैस्ट्रुला पर स्थित पक्ष्माभ डिप्लूरा में दो पक्ष्माभी पट्टियों से प्रत्यास्थापित हो जाते हैं और इन पक्ष्माभी पट्टियों में से मुख के चारों ओर की परिमुख पट्टी या प्री ओरल बैंड जिसको कहते हैं और दूसरी मुख के अंदर अभिमुख पट्टी या एबोरल एडोरल बैंड या एबोरल बैंड कहलाती है।
यह लार्वा सक्रिय रूप से एक कोशिकीय शैवालों, विशेषकर डायटम्स को खाता है और अभिमुख या मुखपथ के पक्ष्माभों द्वारा उत्पन्न जलधारा से भोजन कणों का संकलन किया जाता है। लार्वा अपनी परिमुख पक्ष्माभी पट्टी की सहायता से आगे को दक्षिणावर्त चक्रण यानी क्लॉकवाइज रोटेशन करता हुआ तैरता है। बाइपेनिलिया लार्वा शीघ्र ही डिप्लूरा के सामने के तल पर एक बड़ी मुखपूर्व पाली बन जाती है, जैसा कि आप ये देख रहे हो लेटर बाइपेनेरिया, और फिर इससे ये आगे की तरफ ये पाली बन गई, रूट में ये पाली बन जाती है। ये लार्वल डेवलपमेंट है, adhesive disc on the branchiolarian arm, जहाँ से ये चिपक जाता है किसी कठोर सतह पर, ये ब्रैंकियोलेरिया बन गया और यहाँ पर बाइपेनेरिया में ये कन्वर्ट हो गया। तो ये बाइपेनेरिया लार्वा है इसका, और ये इस तरीके से डिस्क आगे का जो भाग है वो फूला हुआ है और इसमें ये बीच में स्टार जैसी संरचना बनना शुरू हो जाती है। तो बाइपेनेरिया लार्वा है, ये शीघ्र ही डिप्लूरा के सामने के तल पर एक बड़ी मुखपूर्व पाली, जिसको प्री ऑरल लॉब कहते हैं, बन जाती है। चारों ओर से पक्ष्माभों के एक मुखपूर्व पास या प्री ऑरल रूप से आवृत हो जाती है। इस प्रकार इसके प्रत्येक पार्श्व में तीन पार्श्व पालियां बनती है, जो पक्ष्माभों के एक पश्चमुख पास यानी पोस्ट ऑरल लूप द्वारा आवृत हो जाती है। पक्ष्माभों की परिमुख पट्टी के चिरने से पूर्व एवं पश्चिम मुख पासों की रचना होती है। इस प्रकार बना लार्वा बाइपेनेरिया कहलाता है। यह द्विपार्श्व सममित होता है और यह स्वतंत्रतापूर्वक तैरता है एवं आसन करता रहता है और कुछ सप्ताह पश्चात अगली लार्वा अवस्था ब्रैंकियोलेरिया लार्वा में बदल जाता है। ब्रैंकियोलेरिया लार्वा बाइपेनेरिया लार्वा की पालियां लंबी, पतली, पक्ष्माभित और संकुचित संरचना में परिवर्तित हो जाती है, जिन्हें लार्वीय भुजाएं भी कहते हैं। मुख पूर्व पाली के से तीन छोटे एवं पक्ष्माभीन उपांग निकलते हैं, जिनमें से प्रत्येक एक चूसक एवं आसंजक बिंब एडेसिव डिस्क में समाप्त हो जाता है। इन उपांगों को ब्रैंकियोलेरियाई भुजाएं कहते हैं या आसंजक प्रवर्त कहते हैं और इस लार्वा को ब्रैंकियोलेरिया कहते हैं। यह भी द्विपार्श्व सममित होता है और सक्रिय रूप से तैरता तथा आसन करता रहता है और यह धीरे धीरे कायांतरित होता हुआ एक छोटे सागर तारे में बदल जाता है। कायांतरण मेटामॉर्फोसिस। लगभग छह या सात सप्ताह में ब्रैंकियोलेरिया अपने आसंजक प्रवर्धों पर स्थित आसंजक बिंबों की सहायता से किसी वस्तु पर चिपक जाता है। ये ब्रैंकियोलेरिया किसी आसंजक वस्तु पर चिपक गया है, एडेसिव ठोस वस्तु पर, और यहाँ पर लार्वा के अगले सिरे पर एक निरूपण करते हुए एक मुखपूर्व पाली के से आसंजन के लिए एक प्रकार से ब्रंथ की रचना होती है। तत्पश्चात ब्रंथ धीरे धीरे हासित होता हुआ पूर्ण रूप से अवशोषित हो जाता है एवं लार्वा के जो गोल सिरे है, गोल सिरे से वयस्क का परिवर्तन हो जाता है। लार्वा गुदा और पक्ष्माभ पट्टियाँ अदृश्य हो जाती है और नए मुख एवं गुदा का निर्माण क्रमशः बाहिनी तथा दाहिनी ओर हो जाता है। मुख अपमुख अक्ष के चारों ओर पाँच भुजा रूडिमेंट दिखाई देने लगते हैं और इन भुजा अवशेषों, अध्यावशेषों में कंकाली तत्व बनने लगता है। इनके अंदर अरीय नाल बन जाती है और लार्वा के दाहिने तथा बाएँ प्रगुह्य कोषों से व्यस्त जंतु की सामान्य शरीर गुहा का विकास होता है। इसके बाद प्रत्येक भुजा में दो जोड़ी ऊर्ध्व प्रथम नाल पादों का निर्माण होता है, जो चिपकने का कार्य या चिपकाने का कार्य करते हैं। इसके बाद जटिल पुनर्संगठन द्वारा या पुनर्संगठनात्मक परिवर्तनों के फलस्वरूप व्यस्त सागर तारे का निर्माण होता है। सागर तारे के शरीर का नवनिर्मित अध्यावशेष छोटी छोटी मुथरी भुजाओं के साथ एक मिलीमीटर से भी छोटा होता है। अब इसका एक महत्वपूर्ण जो करेक्टरिस्टिक वो है पुनरुद्भवन या स्वांगोच्छेदन, ऑटोटॉमी या Regeneration. सागर तारा जब कभी किसी मुसीबत में फंस जाता है, किसी जगह इसकी भुजाएँ फंस जाती है, निकल नहीं पाती है, या कोई शिकार करने इसको आता है तो जिस भुजा को पकड़ता है तो ये अपनी भुजा को त्याग देता है और त्यागने के बाद में इसका पुनरुद्भवन द्वारा अपने शरीर की उस भुजा को दोबारा बना लेता है। और जो टूटी हुई भुजा है, अगर टूट के अलग हो गई और किसी जीव के द्वारा नहीं खाई गई तो वो एक नए जंतु को जन्म देती है। तो सागर तारे में पुनरुद्भवन की बड़ी क्षमता होती है। जब सागर तारे की कोई भुजा कहीं पर उलझ जाती है या घायल हो जाती है, अनुचित रूप से उत्तेजित हो जाती है, तो यह अपनी ऐसी भुजा को स्वयं ही तत्काल त्याग देता है और इस प्रक्रिया को सांगोच्छेदन ऑटोटॉमी कहते हैं। भुजा को प्राय चौथी या पांचवी अस्थिका के आधार के पास से हटाया जाता है और इस प्रकार पृथक हुई भुजा का पुनरुद्भवन हो जाता है। स्वांगोच्छेदन जंतु की सुरक्षा के साधन की भांति कार्य करता है। पकड़े जाने पर आवश्यकता अनुसार अपनी एक या अधिक, एक से अधिक भुजाओं का त्याग कर अपना बचाव करते हैं। टूटे भाग का धीरे धीरे पुनरुद्भवन होता है, जिसके फलस्वरूप कुछ विचित्र आकृतियाँ बन जाती है और एक बिंब जिसकी सभी भुजाएँ नष्ट हो गई है में पुनरुद्भवन होता है। एस्टेराइना वल्गेरिस की टूटी हुई एक ऐसी भुजा जिसके साथ बिंब का कुछ भाग लगाओ से एक पूरे जंतु का पुनरुद्भवन हो जाता है, परंतु लीकिया में डिस्क के वंचित एक भुजा से पूर्ण जंतु पुनरुद्भवन हो जाता है। ऐसे निर्दिष्ट जिसमें प्रारंभिक बड़ी भुजा के आधार पर पुनरुद्भवित पुनराद्भवित होती है, छोटी छोटी भुजाएं होती हैं और कॉमेट कहलाते हैं। जैसे कि कॉमेट अवस्था दिखाई दे रही है, यहाँ पर एक भुजा है जो कि अलग होगी, ये एम्बुलेकर ग्रुप भी दिखे बीच में, ये ट्यूब फिट्स है इसके दिखाई दे रहे हैं, न्यू सेंट्रल डिस्क। फिर ये भुजा अलग होगी यहाँ से, तो यहाँ पर सेंट्रल डिस्क बनने लग जाती है और नई रेडियल आर्म्स या भुजाएं बनने लग जाएगी। तो इस अवस्था को लिंक किया कि कॉमेट अवस्था कहते हैं। धन्यवाद।